आप सभी को स्वागत है आज हम लोग असिस्टेंट बोरिंग टेकनिसियन के आफ लाइन क्लासेज के बारे में बात करेंगे अगर आपको रिजल्ट हंडिट परसेंट करन फर्म चाहिए तो हमारा कोचिंग आपकी रिजल्ट की गरांटी लेता है अगर आपका रिजल्ट नहीं होगा तो पैसा रिटर्न कर दिया जाएगा लेकिन उसके लिए कुछ सर्थ है ठीक है नियम है उस नियम को आपको पालन करना होगा इस सर्थ को इस नियम को जानने के लिए पूरा वीडियो जरूर देखिए वैसे स्टूडेंट जिनके लास्ट एज चल रहा है वैसे स्टूडेंट जिनको इस बार ही जौब चाहिए वैसे स्टूडेंट जो आगे तैयारी का कमजोर हैं पढ़ने में वह हमारे ओफलैन कोचिंग जरूर जुआइन करें क्योंकि हमारा कोचिंग सबसे अलग है अगर आपका रिजल्ट नहीं होगा तो आपका पैसा रिटर्न कर दिया जाएगा उसके लिए सर्थ क्या है यह सब आज हम लोग बात करेंगे हमारे कोचिंग में कितने घंटे के क्लास होते हैं क्या-क्या-क्या नोट्स मेटेरियल द दिया जाएगा कितने घंटे के कलास होंगे क्या यूपी तिरपल लेसी आपको आउट ओफ स्लेबस भी कोशन पूछता है उसका क्या इतिहास रहा है यह सब के बारे में रिसर्च करने के बाद हम लोग तयार किये हैं और आपको बता दू पचीस अप्रील का निव बैच हमार एक डिस्टिक से हमारे यहां ओफ लाइन में बच्चे कलास करने आये हुए हैं होस्टल में रहते हैं और मैं होस्टल में कभी घुमने जाता हूँ तो देखता हूँ एकक दो दो बज़े तक रात तक स्टूडेंट पढ़ते हैं अब जो दो बज़े एक बज़े रात तक प परहिएगा तो 60 साल के जिंदगी आपकी समर जाएगे आपके हाथ में है क्या करना है नहीं करना है हम सबसे अलग हैं और सबसे अलग रिजल्ट देंगे बाकि रिजल्ट आने दिए सब को पता चल जाएगा कि टेकनीकल क्लासे कैसे सबसे अलग था सबसे पहले मैं बता दूं हमारे यहां ऑफलाइन जो क्लास 25 अप्रिल से स्टार्ट हो रहा है उसके लिए हमारे यहां टेस्ट स्टार्ट हो गया है सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं 120 नमर का टेस्ट होता है इस टेस्ट में जैसे बोरिंग टेकनीसिन का जो स्लेवस है न उस से टेस्ट होता है साथ नमर का टेकनीकल और साथ नमर का नन टेकनीकल यह टेक हो गया यह टेक हो गया यह नन टेक हो गया ठीक है तो आपको 120 नमर में नमर कितना लाना है आपको 30% नमर लाना है यानि कि 36 नमर लाना है 120 नमर में अगर आप 36 नमर ला देते हैं और आपका रिज अगर होगा तो हम उसी दिन फोरम पर लिखवा लेंगे कि आप रिटर्न की गरांटी से हट गए हैं तो आप लोक के हाथ में हैं कैसे तयारी करना है कैसे नहीं करना है सबसे पहले मैं बता दू हमारे हाँ जो है 7 बजे से morning में बैच स्टार्ट होता है तो 11 सारह 11 बजे तक class चलता है और evening में 4 बजे से class स्टार्ट होगा तो आपको साम में सारह 8 बजे तक class चलता है technical और non-technical दोनों का class होता है 9 घंटा अगर हम परहाते हैं तो 4-5 घंटा घर पर भी आपको परना परेगा जो 14-15 घंटा class में परेगा उसका result नहीं होगा तक किसका होगा तो हमारे coaching में 9 घंटे की class होती है एक बता और बता दू daily हम लोग test लेते हैं 120 नमर का और यह test का discussion करवाया जाता है तीन घंटा तो केवल इसको discussion करने में लगता है एक घंटा group discussion का हम लोग class रखें केवल पूछ ताच करते हैं बाकि chapter wide test होता है modal practice test होता है तो यह हिंदी का class होगा math का class होगा reasoning का class होगा technical का class होगा तो अगर ऐसा class होगा तो result होगा confirm तो अगर 100% result चाहते हैं तो हमारे technical class offline coaching जरूर जोइन करिए और हमारे coaching में अगर ज़्यादा जनकारी लेना चाहते हैं तो description में मेरा WhatsApp नम्मर call नम्मर दिया हुआ है वहाँ पर call करके बात कर सकते हैं और अधिक जनकारी के लिए बात कर सकते हैं और जिनका last stage चल रहा है जिनको इसी बार result चाहिए या वैसे student जो परसान है job के लिए इदा मिहनत करते हैं लेकिन फिर भी एक नमर दो नमर से चूप जाते हैं result नहीं हो रहा है वैसे student भी हमारे offline coaching जरूर जोइन करिए हम combined batch नहीं चला रहा है यह special batch बोरिंग technician का है ऐसा नहीं कि फिटर, टर्नर, मसेनिश, इलेक्टिसियन, इलेक्टावनिश, विल्डर सब को मिला के पराते नहीं यह special हमारे हाँ जो भी batch चलते हैं वो चलते हैं और आपको बोरिंग technician के हिसाब से चल रहा है 25 अप्रिल से batch start है आप लोग जल से जल आईए और जुएन करिए और आप अपना एक सिट पक्का करिए बोरिंग technician में ठीके, ओके, बाई बाई